दूसर पिशली एक महिने में जपान के तीन काबनेट मिनिस्टर्स ने रिजाइन कर दिया है पर इस वीडियो में हम जपान की पॉलिटिकल या एकनोमिकल क्राइसिस को नहीं बलकि उस क्राइसिस से भारत में पढ़ने वाले एसर को तीन पॉइंट्स में डिसकस करेंगे नमबर एक दूसर चाइना का अब तक टाइवां को फोर्सफोली उकुपाई ना करने का एक रिजन जपान का प्रेजन उसके नेबर में है एक उकुपेशन के स्थिती में जपान का यूज़ करके USA जपान को अपना एक सुपर मिलिटरी बेस की तरह यूज़ कर सकता है नमबर दो जपान ने इंडिया के नॉर्थीस और अंड़मान निकोबार रिजन में हेवली इन्वेस्ट किया है इसका में परपस चाइना को इस रिजन में काउंटर करना है स्ट्रेजिक इन्वेस्मेंट के लावा जपान इंडिया की IT और स्टार्टप इंडस्ट्री पर भी बहुत ज़ादा ट्रस करता है उधारन के लिए 2016 से 2020 तक जपान ने इंडियन IT सेक्टर में 9.2 बिलियन डॉलर्स इंवेस्ट किये हैं जिससे लगभग 1.02 लाग जॉब्स क्रेट हुई है दोस्तों मेंशन पॉइंट्स के लावा वो और कौन से पॉइंट्स हो सकते हैं जहाँ पे एक अंस्टेबल जपान भारत के फेवर में नहीं जाएगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बिताईएगा और ऐसे ही परस्पेक्टिव डिवन वीडियो के लिए फॉलो करें आदर्श कुकता को